Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको class 10th social science का VVI subjective question answer complete कराने जा रही हूँ, जो आपके एग्ज़ाम 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें, जिससे कि एग्ज़ाम में उन्हें भी मदद मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, व्यावसायिक बैंक के प्रमुख कार्यों की विवेचना करें। उत्तर है, व्यावसायिक बैंक के प्रमुख कार्य निम्नलिखित है। पहला, जमा को स्वीकार करना। बैंक के ग्राहकों द्वारा जमा किए गए पैसे को प्राप्त करना और उनके खाते में जमा करना। दूसरा, ऋण देना। बैंक अपने ग्राहकों को उचित दर पर ऋण की सुविधा प्रदान करता है और उसके बदले जमानत के रूप में ग्राहक का संपत्ति लेता है। तीसरा, उपयोगी सुविधा देना। बैंक अपने ग्राहकों को उपयोगी सुविधा प्रदान करता है, जैसे एटीएम कार्ड, लॉकर आदि। अगला सवाल है, सहकारिता से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, जब आर्थिक उद्देश्य को पूरा करने के लिए मिलजुल कर काम किया जाता है तो उसे सहकारिता कहते हैं। यह एक संगठन के रूप में कार्य करता है। इसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति भाग ले सकते हैं। अगला सवाल है, स्वयं सहायता समूह से आप क्या समझते हैं या यह ग्रामीण विकास में किस प्रकार सहयोग करता है?
उत्तर है, जब गांव में पंद्रह से बीस महिलाओं का एक समूह बनाकर आर्थिक बचत किया जाता है और बैंक से लोन लेकर परिवार के ज़रूरत को पूरा किया जाता है तो उसे स्वयं सहायता समूह कहते हैं। स्वयं सहायता समूह से ग्रामीणों में निम्नलिखित विकास हुआ है। पहला, एक दूसरे की सहायता करते हैं। दूसरा, आपस में सहयोग की भावना होती है। तीसरा, आपसी झगड़ा समाप्त हो जाता है या आपसी झगड़ा समाप्त हो गया। चौथा, बैंक से लघु ऋण लेकर आर्थिक ज़रूरत को पूरा करते हैं। पांचवा, एक दूसरे की आर्थिक सहायता भी करते हैं। अगला सवाल है, उदारीकरण को परिभाषित करें। उत्तर है, जब सरकार व्यापार पर लगे अनावश्यक नियंत्रण और प्रतिबंध को हटा लेता है तो उसे उदारीकरण कहते हैं। जैसे परमिट, लाइसेंस, कोटा आदि उदारीकरण में शामिल है। अगला सवाल है, बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहते हैं? उत्तर है, वैसा कंपनी जो अपने उत्पादन को दुनिया के अनेक देशों में बेचती है, अपनी सुविधाओं और सेवाओं को अनेक देशों में प्रदान करती है, उसे बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं। अगला सवाल है, विश्व व्यापार संगठन क्या है? यह कब और क्यों स्थापित किया गया? उत्तर है, विश्व व्यापार संगठन एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए नियम को बनाती है और उसे पालन करने के लिए सभी देशों को बाध्य करती है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। 2006 तक विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों की संख्या एक सौ उनचास थी।
अगला सवाल है, निजीकरण से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, जब किसी सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों पर किसी निजी क्षेत्र का अधिकार होता है तो उसे निजीकरण कहते हैं। भारत सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार के लिए निजीकरण की नीति अपनाई थी। अगला सवाल है, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? वैश्वीकरण के प्रमुख दो अंगों की विवेचना कीजिए। उत्तर है, जब विश्व की सभी अर्थव्यवस्थाओं का एकीकरण किया जाता है तो उसे वैश्वीकरण कहते हैं। वैश्वीकरण के विभिन्न अंग निम्नलिखित हैं। पहला, व्यवसाय एवं व्यापार संबंधी अवरोधों की कमी। दूसरा, पूंजी का निर्बाध प्रवाह। अगला सवाल है, उपभोक्ता के अधिकार से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, सरकार द्वारा उपभोक्ता को जो कानूनन अधिकार दिया जाता है उसे उपभोक्ता का अधिकार कहा जाता है। जैसे उत्पादित वस्तु की गुणवत्ता की जानकारी, उसके उत्पादन की तिथि की जानकारी, उसके एक्सपायरिंग की जानकारी आदि। उपभोक्ता के शोषण के कौन कौन से तरीके हैं? उत्तर है, उपभोक्ता के शोषण के निम्नलिखित तरीके हैं। पहला, वस्तुओं के नाप तोल में कमी। दूसरा, घटिया सामान का बेचना। तीसरा, निर्धारित मूल्य से अधिक मूल्य पर बेचना। चौथा, नकली वस्तुओं को बेचना। पंचमा, खाद्य पदार्थों में मिलावट करना। अगला सवाल है, बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन के क्या कारण हैं? बिहार के पिछड़ेपन दूर करने के लिए कुछ मुख्य उपाय को बताओ। बताइए यहाँ पे होगा।
बताएं। उत्तर है, बिहार अनेक समस्याओं के कारण पिछड़ा रहा है, जैसे गरीबी, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, अशांति आदि। बिहार के पिछड़ेपन के निम्नलिखित कारण हैं। पहला, तेजी से बढ़ती जनसंख्या। दूसरा, आधारभूत संरचना का अभाव। तीसरा, कृषि पर निर्भर होना। चौथा, बाढ़ से प्रभावित होना। पंचमा, सूखा से प्रभावित होना। छठा, औद्योगिक कंपनियों की कमी। सातवां, गरीबी का बढ़ना। आठवां, कुशल प्रशासन का अभाव। बिहार के पिछड़ेपन दूर करने के लिए निम्नलिखित उपाय हैं। पहला, जनसंख्या पर नियंत्रण करना। दूसरा, रोजगार के अवसरों को बनाना। तीसरा, शिक्षा की स्थिति में सुधार करना। चौथा, कुशल प्रशासन व्यवस्था होना। पांचवा, औद्योगिक कंपनियों की स्थापना करना। इस तरीके से मैं आपको सोशल साइंस का VVI subjective question answer complete करवा दी हूँ। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में जल्द ही।